नमस्ते एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल Eatoholics पे तहे दिल से स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बेहतरीन और one of the most popular North Indian dals, that is dal makhani. ये दाल इतनी डिलीशियस और बढ़िया बनती है अगर इसे सही तरीके से कुक किया जाए तो। आज हम आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट में मिलती है वैसी क्रीमी और डिलीशियस दाल बनाने की विधि बताएंगे, वो भी बहुत आसान तरीके से। तो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई न्यू रेसिपी का वीडियो डालें तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं mouth watering yummy dal makhani बनाने की विधि। हमने यहाँ पे एक कटोरी ब्लैक उड़द दाल और एक मुट्ठी rajma अच्छे से धो के ओवरनाइट सोक कर लिया है। इस दाल को पकाने से पहले इसे कम से कम छह से आठ घंटे सोक करना एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। अब हमें इस सोक्ड दाल को फिर से एक बार अच्छे से रिंस करके प्रेशर कुकर में कुक होने के लिए डाल देना है। प्रेशर कुकर में इस दाल के साथ थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और अब हम इसे पाँच से छह सीटी बजने तक हाई प्रेशर पे और फिर दस मिनट तक स्लो फ्लेम पर सिमर होने के लिए रख देंगे। तो जब तक हमारी दाल अच्छे से कुक हो जाती है तब तक हम दाल के तड़के की तैयारी शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे एक पैन गरम कर दिया है और इस गरम पैन में हम करीबन दो टेबलस्पून घी और दो टेबलस्पून तेल मिलाकर उसे भी गर्म होने देंगे। अब हम इसमें दो टीस्पून जीरा डालकर उसके स्प्लटर होने तक का वेट करेंगे और जैसे ही जीरा चटकने लगे उसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज अनियन की पेस्ट इसमें मिला देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम तेल और घी में अच्छे से भून लेंगे। देखिए हमारा अनियन का पेस्ट बहुत ही अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून जितना ग्रीन चिली पेस्ट, आप ग्रीन चिलीज काट के भी इसमें डाल सकते हैं, हमने यहाँ पर ग्रीन चिली का पेस्ट बना दिया है, और दो tablespoon ginger garlic paste मिलाकर उसे भी अनियन के पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसकी रॉ स्मेल जाने तक उसे भी भून लेंगे। हमारा मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें सूखे मसाले मिला लेते हैं। सूखे मसालों में हमने दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला डाल दिया है और उसे भी हम मिक्स करके थर्टी सेकेंड्स तक सौते कर लेंगे। अब हम इसमें हमने यहाँ पर चार बड़े टमाटर की प्यूरी बना ली है, वो मिक्स कर लेंगे और उसे भी हम सारे मसालों के साथ मिक्स करके ऑयल ऊज आउट होने तक अच्छे से मसालों में भून लेंगे। हमें ये भूनते वक्त मीडियम फ्लेम रखनी है गैस की और इसे चलाते रहना है। देखिए हमारा मसाला कितनी अच्छी तरह से भून रहा है। यहाँ पर हमारा अनियन, टमाटर और मसालों का मिक्सचर बहुत अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून बेसन डाल रहे हैं। भुना हुआ बेसन हमारी दाल में बहुत अच्छी खुशबू और फ्लेवर को ऐड करेगा। अब हम इसमें कसूरी मेथी मिला लेते हैं। यहाँ पर मैंने टू टीस्पून जितनी कसूरी मेथी ली है और इसे मैं हाथों से मसलकर हमारी दाल के मसाले में ऐड कर रही हूँ। अब हम इसे भी अच्छे से मिला लेंगे और पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते हुए अच्छे से तेल में भून लेंगे। हमारा मसाला भून रहा है, तब तक हम प्रेशर कुकर की दाल चेक कर लेते हैं कि वो गल गई है कि नहीं। हमारे राजमा और हमारे ब्लैक उड़द दोनों बहुत अच्छे से गल चुके हैं। देखिए यहाँ पर हमारा मसाला भी अच्छे से भून चुका है, पूरी तरह से ड्राई हो गया है। अब हमारी कुक्ड दाल हम हमारे इस मसाले में मिला लेंगे। दाल को मसाले में मिला के हमें बहुत पेशेंटली अब इसे चलाते हुए बॉईल करते रहना है। ये dal makhani सही मायने में मखनी या क्रीमी तभी बनेगी जब हम इसे अच्छी तरह से ज़्यादा टाइम देके पकाते जाए। आपको minimum twenty to twenty five minutes तक इस दाल को पकाना अनिवार्य है। अब हम इस दाल में फ्रेश फ्लेवर ऐड करने के लिए हरा धनिया मिला लेते हैं और फिर इसे कवर करके दस मिनट तक अच्छे से कुक होने देते हैं। करीबन दस मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारी दाल में बहुत अच्छा उबाल आ गया है और इसकी खुशबू से मेरा पूरा घर महक उठा है। हमारी दाल उबलकर अच्छी थिक हो गई है। अब हम इसे रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी पाने के लिए इसमें गर्म पानी मिला रहे हैं। आप भी अपनी दाल की कंसिस्टेंसी सही करने के लिए सिर्फ गर्म पानी का उपयोग करें ताकि हमारी दाल की कुकिंग की प्रोसेस डिस्टर्ब ना हो जाए। अब हम इसमें बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, dal makhani का सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट मक्खन यानी कि बटर ऐड कर रहे हैं। बटर हम इस स्टेज पर ऐड कर रहे हैं ताकि इसका जो बटरी फ्लेवर है वो हमें दाल में बहुत अच्छे से मिले। अगर हम बटर स्टार्टिंग में मिला लेते हैं तो उसका भुना फ्लेवर आता और वो फ्लेवर हमें नहीं चाहिए था। हम इसमें क्रीमी और बटरी फ्लेवर चाहते हैं। अब हम हमारी दाल में स्वादानुसार नमक डाल के उसे कवर होके पाँच से सात मिनट तक फिर से कुक होने देंगे। देखिए हमारी दाल में अच्छा उबाल आ गया है। अब हम हमारी दाल में क्रीम मिला लेते हैं। फ्रेश क्रीम मिला के आपको वापस से उसे चलाते हुए एक दो बॉईल तक उसे उबालते रहना है।
वाव, हमारी दाल की खुशबू, कंसिस्टेंसी, टेक्सचर और कलर बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब आए हैं। एंड टू बिलीव it, आपको ये दाल की रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। अब हम हमारी दाल को सर्व कर लेते हैं। हमने यहाँ पर बटर, क्रीम और हरे धनिए से हमारी दाल को गार्निश कर लिया है। आप इसे रोटी, पराठा, नान या जीरा राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारी चैनल Eatoholics को सब्सक्राइब करके हमारी चैनल को प्यार दीजिएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Till then, bye and take care.